आज के वीडियो में हम सीखें minimization simplex method by maximization, यानी हमने मिनिमाइजेशन के प्रॉब्लम को सॉल्व करना है Maximization के तरीके से। इसको समझने के लिए हम एग्जाम्पल ले आते हैं। मिनिमाइज कॉस्ट फंक्शन है c is equal to minus x minus y subject to the given constraints. ये कंस्ट्रेंट्स हमें गिवन है और ये एक मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम है। लेकिन अब अगर हम देखें तो जैसे कि हम जानते हैं कि मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम में जो स्टैंडर्ड फॉर्म होती है उसमें हमेशा constraint greater than equal to some constant लिखा हुआ होता है, जबकि हमारे सामने जो प्रॉब्लम है इसमें less than equal to some constant है, जो कि Maximization की स्टैंडर्ड फॉर्म होती है। इसलिए हम क्या करेंगे, हम मिनिमाइजेशन के प्रॉब्लम को Maximization के प्रॉब्लम में कन्वर्ट करेंगे। इसके लिए हम सपोज करेंगे, जैसे हम जानते हैं कि प्रॉफिट फंक्शन इक्वल होता है माइनस कॉस्ट के, तो इसलिए जो कॉस्ट फंक्शन है इसको माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा x plus y, जो कि हमारा न्यू प्रॉफिट फंक्शन बन गया। तो हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन अब ये है p is equal to x plus y। P यानी प्रॉफिट, जिसको अब हमने क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है subject to the given constraints. अब हम सबसे पहले इन कंस्ट्रेंट्स को स्लैक वेरिएबल इंट्रोड्यूस करते हुए इक्वेशन के फॉर्म में लिखेंगे। Two x plus y plus S one equal to seven. इसी तरह ये बन जाएगा x plus three y plus S two is equal to six और प्रॉफिट फंक्शन हमारा बन जाएगा minus x minus y plus p equal to zero. X और वाई को इक्वेशन के दूसरी तरफ ले आए हैं। अब हम इस प्रॉब्लम को ऑगमेंटेड मैट्रिक्स के फॉर्म में लिखेंगे और सिंप्लीफाई करेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले वेरिएबल्स लिखेंगे जो कि हैं x, y, S one, S two. S one और एस टू स्लैक वेरिएबल्स हैं और पी प्रॉफिट फंक्शन। इसके बाद x के नीचे उसके कॉफिशिएंट्स लिखेंगे जो कि हैं टू, वन और माइनस वन। इसी तरह y के कॉफिशिएंट्स हैं one, three, minus one. S one का कॉफिशिएंट यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन में वन है, बाकियों में ज़ीरो है। और इसी तरह एस टू का कॉफिशिएंट फर्स्ट में भी ज़ीरो, सेकेंड में वन और थर्ड में भी ज़ीरो है। और पी का कॉफिशिएंट फर्स्ट, सेकेंड में ज़ीरो है जबकि थर्ड में वन है। फर्स्ट इक्वेशन के आगे कांस्टेंट आएगा सेवन, सेकेंड के आगे आएगा सिक्स और थर्ड के आगे आएगा ज़ीरो। तो इसके बाद हमने इस ऑगमेंटेड मैट्रिक्स को क्लोज कर देना है।
और फिर यहाँ पे हम पार्टीशन कर देंगे। डॉटेड लाइन के ज़रिए कांस्टेंट्स को अलग करना है और जो हमारा प्रॉफिट फंक्शन है उसको अलग करना है। अब हमने यहाँ पे नेगेटिव नंबर्स को देखना है। इसमें से नेगेटिव साइन को इग्नोर करके जो सबसे बड़ा नंबर होगा उसको हमने लेना है। ये दोनों वन वन हैं तो किसी भी एक को आप ले सकते हैं। तो मैं इस एलिमेंट को कंसिडर करती हूँ। तो ये हमारा क्या होगा? पिविट कॉलम होगा। तो इस पिविट कॉलम को हमने क्या करना है? यूज़ करना है इस मैट्रिक्स को आगे सॉल्व करने के लिए। सबसे पहले क्या करेंगे? इस कॉलम का रेशो लेंगे इस पिविट कॉलम के साथ। Seven ratio one, seven by one किसके इक्वल होगा? सेवन। इसी तरह सिक्स रेशो थ्री हो जाएगा टू के इक्वल। तो इन दोनों में से टू स्मॉलर नंबर है, इसलिए टू किधर आ रहा है? इस रो में। तो यहाँ पे ये जो नंबर होगा ये हमारा पिविट एलिमेंट कहलाएगा। तो हमने इस पिविट एलिमेंट को वन बनाना है और इसके ऊपर नीचे ज़ीरो बनाना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे रो ऑपरेशंस करते हैं। तो क्या ऑपरेशन करना पड़ेगा? अगर हमने थ्री को वन बनाना है तो हमें इस रो को वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा। और ये कौन सी रो है? सेकेंड रो है, R two. One by three R two करेंगे तो चेंज किस में आएगा? Are to में आएगा। तो first row as it is आ जाएगी, उसमें कोई चेंज नहीं। Two one one zero zero और सेवन। सेकेंड रो को हमने थ्री से सबको वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई करना, तो ये बन जाएगा वन बाई थ्री, ये बन जाएगा वन, यहाँ पे ज़ीरो एज it is रह जाएगा। इसी तरह ये आ जाएगा वन बाई थ्री, ज़ीरो और सिक्स बाई थ्री हो जाएगा टू के इक्वल। इसी तरह अब third row as it is रहेगी, minus one, minus one, zero, zero, one और ज़ीरो। तो इस मैट्रिक्स को क्लोज कर देते हैं, यहाँ पे पार्टीशन कर देते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है, इस वन के ऊपर नीचे हमने ज़ीरो बनाना है। तो अगर इसके ऊपर ज़ीरो बनाना है, इस वन को ज़ीरो बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, आर वन में से माइनस करना पड़ेगा are to को, और चेंज किस में आएगा, आर वन में। इसी तरह इसको भी ज़ीरो बनाने के लिए हमें करना पड़ेगा आर थ्री. अब क्योंकि पहले यहाँ माइनस साइन है इसलिए R three plus R two और चेंज आएगा आर थ्री में। तो इसको स्क्रॉल करते हैं और नीचे लिखेंगे इनकी वैल्यूज़, तो ये हमारा मैट्रिक्स आ जाएगा।
पहला ऑपरेशन है R one minus R two. Row two R one में से are to को माइनस करना है तो two minus one over three क्या आ जाएगा, फाइव ओवर थ्री आ जाएगा। इसी तरह वन माइनस वन ज़ीरो आ जाएगा, one minus zero one, zero minus one over three one over three ही आएगा, ज़ीरो माइनस ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा और सेवन माइनस टू फाइव आ जाएगा। रो टू में कोई चेंज नहीं है, इसको एज it is लिख लेते हैं, वन ओवर थ्री, ज़ीरो और टू। अब रो थ्री है तो इस पे क्या ऑपरेशन करना है, R three plus R two. Row three में रो टू को प्लस करना है तो minus one plus one over three ये आ जाएगा माइनस टू ओवर थ्री। इसी तरह से one plus minus one zero, zero plus zero zero आ जाएगा, zero plus one over three one over three आ जाएगा, ज़ीरो प्लस वन वन और टू प्लस ज़ीरो टू आ जाएगा। इस तरह यहाँ पे ये ऑपरेशन कंप्लीट हो जाता है। अब हम इसको दोबारा से देखते हैं तो अभी भी हमारे पास ये एक नेगेटिव नंबर है जिसको हमने पॉजिटिव बनाना है। दोबारा से रेशो लेंगे इस कॉलम का इस कॉलम के साथ। So five ratio five divided by five by three करेंगे तो ये आ जाएगा five multiply by three over five जो कि थ्री के इक्वल आ जाएगा। इसी तरह से two ratio one by three करेंगे तो ये आ जाएगा टू मल्टीप्लाई बाई थ्री जो कि सिक्स के इक्वल आता है। तो इन दोनों में से स्मॉलर नंबर थ्री है, इसका मतलब इस दफ़ा हमारा ये पिवट एलिमेंट होगा। इसको क्लियर करते हैं। अब सबसे पहला काम क्या है, जो पिवट एलिमेंट है उसको वन बनाना है, जिसके लिए हमें फर्स्ट रो को थ्री बाई फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। Three by five R one और चेंज किस में आएगा, आर वन में। इसको स्क्रॉल करते हैं और नीचे इसको मल्टीप्लाई करके लिखते हैं तो ये हमारा मैट्रिक्स आ जाएगा। फाइव बाई थ्री को जब थ्री बाई फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे ये बन जाएगा वन, ये आ जाएगा ज़ीरो, नेक्स्ट होगा one, one by three multiply by three over five तो ये आ जाएगा वन ओवर फाइव। इसी तरह से यहाँ पे रह जाएगा ज़ीरो और यहाँ पे रह जाएगा थ्री। सॉरी, यहाँ पे पीछे एक मिस्टेक हुई है। इस जगह पे जब हमने ज़ीरो माइनस यानी कि R one minus R two किया था तो zero minus one by three हो गया था, तो यहाँ पे माइनस वन बाई थ्री आ जाना चाहिए था।
और अब इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, यहाँ पे आ गया five by three multiply by three by five, तो ये आ जाएगा one, zero as it is आ जाएगा। और जब हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री बाई फाइव को तो ये आ जाएगा थ्री बाई फाइव, और इसी तरह से ये आ जाएगा minus one by five, zero और थ्री, बाकी सब एज इट इज़ आ जाएगा one by three, one, zero, one by three, zero, two, और इसी तरह ये minus two by three, zero, zero, one by three, one और टू आ जाएगा। अब नेक्स्ट हमने इस वन के नीचे वाले एलिमेंट्स को ज़ीरो बनाना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम करते हैं जो हमारा आर टू है, R two minus one by three R one करेंगे तो चेंज किस में आएगा, आर टू में आएगा। इसी तरह इसको ज़ीरो बनाने के लिए R three plus two by three R one करेंगे तो चेंज आएगा आर थ्री में। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, यहाँ पे हम अपना मैट्रिक्स बनाएंगे, तो ये मैट्रिक्स है one, first row as it is आ जाएगा one zero three by five minus one by five zero और थ्री। अब यहाँ पे आर टू है, आर टू में से हमने minus one by three R one को माइनस करना है। आर वन को वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई करें, इसमें से माइनस करें तो ये आ जाएगा ज़ीरो। यहाँ पे ज़ीरो है इसलिए इस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। Three by five multiply by one by three तो क्या आ जाएगा, three by five multiply by one by three, three और थ्री कैंसिल, वन बाई फाइव रह जाएगा, zero minus one by five आ जाएगा माइनस वन बाई फाइव। इसी तरह से नेक्स्ट हमारे पास है माइनस वन बाई फाइव और one minus one by five को जब वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और नीचे में से जब माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा टू बाई फाइव, और यहाँ पे ऊपर ज़ीरो है तो इसलिए ये ज़ीरो ही रहेगा, और यहाँ पे है थ्री, थ्री को वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे वन रह जाएगा, two minus one is one. Next अब हमने क्या करना है, आर थ्री के लिए आर वन को टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई करना है और इसमें प्लस करना है, तो ये आ जाएगा ज़ीरो, ये भी ज़ीरो ही आ जाएगा। थ्री बाई फाइव को जब टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा टू बाई फाइव।
टू बाई फाइव यहाँ पे लिख लेंगे और यहाँ पे इससे मल्टीप्लाई करके इसमें से प्लस कर देंगे तो ये आ जाएगा वन बाई फाइव और ज़ीरो यहाँ पे है तो इस डिजिट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और थ्री को जब हम टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू रह जाएगा और टू प्लस टू इज़ फोर. इस तरह से हमारा ऑपरेशन कंप्लीट हो जाता है। और यहाँ पे अब हम देख सकते हैं कि इधर कोई भी नेगेटिव नंबर नहीं है, इसका मतलब ये हमारा Maximization का प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। और ये जो हमारे पास नंबर है फोर, ये क्या है? ये प्रॉफिट फंक्शन है जो कि मैक्सिमाइज हो चुका है। और कॉस्ट फंक्शन कौन सी, सॉरी कॉस्ट फंक्शन है, यहाँ पे हमने देखना है कि वेरिएबल ये कौन कौन से थे, X, Y, S one, S two, P. तो यहाँ से हम देख सकते हैं एक्स की वैल्यू किसकी इक्वल है, एक्स इक्वल है थ्री के। हम जानते हैं जो कॉलम्स वन और ज़ीरो के अलावा कोई और डिजिट्स रखते हूँ उसको हम ज़ीरो के इक्वल रखेंगे। एक्स में वन है, बाकी सारे ज़ीरो हैं, तो फर्स्ट रो में वन था तो फर्स्ट रो की ये वैल्यू एक्स को असाइन होगा, एक्स इक्वल टू थ्री। इसी तरह वाई यहाँ पे है तो इसका मतलब वाई की वैल्यू क्या होगी, वन हो जाएगी। एस वन में ज़ीरो और वन के अलावा दूसरे डिजिट्स हैं तो इसलिए एस वन ज़ीरो के इक्वल होगा। इसी तरह से एस टू भी ज़ीरो के इक्वल होगा और प्रॉफिट हमारे पास किसके इक्वल है, P is equal to four है। इनिशियली ये हमारा मिनिमाइजेशन वाला प्रॉब्लम था जिसको हमने Maximization से सॉल्व किया तो प्रॉफिट हमारा फोर आ गया। प्रॉफिट को हमने किसके इक्वल रखा था, माइनस टाइम्स कॉस्ट के इक्वल रखा था। इसका मतलब ये किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस फोर के इक्वल हो जाएगा। सॉरी, ये फोर के इक्वल हो जाएगा तो कॉस्ट फंक्शन किसके इक्वल होगा, कॉस्ट फंक्शन इक्वल होगा माइनस फोर के। तो अब हम इसको अपने इनिशियल फंक्शन में एक्स और वाई की वैल्यू पुट करके चेक करते हैं कि आंसर माइनस फोर आता है या नहीं आता। तो हमारे पास जो हमारा इनिशियल फंक्शन है वो यहाँ पे है minimize c equal to minus x minus y. इसमें जब हम अपनी वैल्यू को पुट करेंगे c is equal to x की क्या वैल्यू थी, x की वैल्यू थी थ्री, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस थ्री माइनस वाई की वैल्यू है वन, तो c is equal to minus four. तो यहाँ से भी प्रूव आगे हो गया कि हमारी वैल्यूज़ बिल्कुल करेक्ट हैं। जब x की वैल्यू माइनस एक्स की वैल्यू थ्री हो और y की वैल्यू वन हो तब हमारे पास कॉस्ट मिनिमाइज होगा जो कि है माइनस फोर।